एक्टिंग और स्टार्डम की दुनिया में जो स्वैक सल्मान खान का है वही डांसिंग की दुनिया में नौरा फतेही का है नौरा फतेही विदेश से इंडिया में आई थी और एक मदबूत सेलिवर्टी डांसर बनकर स्टैबलिस हो चुकी है स्टार्टिंग के केरियर में बहुत ही ज़ादा आई टांस की है आलंकि एक दू फिल्मों में एक्टिंग कर चुकी है पिर चाहे हो रो रो ये फिर भूज लेकिन सल्मान खान के साथ उनका बहुत डिफरेंट कनेक्शन है सल्मान खान के साथ जब भी ही स्टेज्ड पर होती है बहुत ही गरिमा के साथ बहुत ही रेपुटेड वे हैं मुलहकात होती एवन जब भी सल्मान खान को अपने Big Boss में बलते हैं तब भी बहुत मस्ती करते हैं आपको याद होगा एक रियाल्टी सो में जब बिग बॉस के सामने नुरा फतेही आई थी तब दोनों ने हाई गर्मी डांस पर बहुत ही फणी तरीके से परफॉंग किया था और वही है गर्मी वाला गाना इस बार आई पा के आबुदावी वाले इमेंट में हुआ जो कि साल 2030 के सब्सक्राइटेंस परफॉंग मना जाता है चाहिए वरुन दावन के साथ मिलकर हाय गर्मी गानी को बहुत नय और फणी तरीके से डिट्रीट किया गया इस स्टेज सो में कई मज़ेदार घटनाय भी घटी जैसे वरून और नोरा ने इस गाने को बहुत अच्छे से परफॉर्म किया और गर्मी मगादी स्टेज पर वैसी सर्मान खान ने अपनी एनरजेटिक परफॉर्मेंस के जरिए स्टेज पर आग लगा दी और कई बार टॉ बहुत कर रहे थे पर फॉर्मेंस के बाद नीचे उतरतेएं और नोरा फती इसी С 보시 tray से अब सुझत लियूप मढई करने का दिखार को इसका दॉप है कि ने यूठी पर जाती है और रियूद आप सराइं सपना है कि वो हैलन की लाइफ को बड़े पर उतारें इसके लिए वो एक्टिंग भी क्लासेज भी लेंगी डांग परफॉर्मेंस को उन्हें बहुत ही नेक करेंगी प्लस वीडियो प्रपर देखकर हैलन की तरह बिहेव करेंगी यह उनका ड्रीम रोल है और जाहिर सी लोल के जरियो सल्मान खान की स्टेप मॉंग बन सकती है तो नोरा और सल्मान की बीच में गर्मी कोई एक गाने की नहीं बलकि बहुत सारी केर्मिस्ट्रीज की है और एक गर्मी बढ़ते बढ़ते लगता है एक दिन ऐसे हाई टेंप्लिचर पर आएगी जहां सल्मान खान और अफती ही मिलकर एक साथ काम करेंगे और पब्लिक को भी इंटर्टेंब्मिन की गर्मी देंगे